हेलो नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मेरा इटो चैनल एड़े रिटार एक फ्री क्लासेश में आप किसी भी एक्जाम की तयारी कर रहेंगा एससी बैंकिंग डेल वे एदर कंप्पूरिशन को तो सभी के लिए महत्पून कोशन सब्सक्राइब कर लिजेगा लाइक कीजिएगा वीडियो को ज्यादा ज्यादा सेर कीजिएगा फुल बाच कीजिएगा चली बिना दिर के क्लास को सुरू करते हैं तो देखेंगे पहला कोशन दिये गए विकल्पों में से संबंधी सब्द अच्छा संख्या को चूनिए पुष्टक का संबंध प्रिष्ट से है तो उसी तरह से दिवार का संबंध क्या होगा रेट से सीमेंट से इट से पत्थर से तो आप जल्दी से जल्दी आव लोग बताएगा जिस परकार पुष्टक का पुष्टक में प्रिष्टों से मिला कर बनती है जैसे प्रिष्टो चल नेक्स्ट दूसरा नंबर कोशन देखेंगे दिये गए बिकल्पों में से समन्दित अच्छर संख्या को चुनिए जिससे देख रहे होंगे LNPQ को समन्द कह रहा है A, C, E, F को उसी तरह से T, V, X, Y को क्या होगा वाट के जगा पर क्या होगा जल दिस बताएगा कोमेंट किजिएगा तो देखिएगा लिख रहा है L N P Q इसको लिख रहा है A, C, E, F ठीक है तो कैसे लिख रहा है जो देखेंगे A, L को C L को C लाने के लिए माइनस 11 करना होगा N को C लाने के लिए क्या करना होगा माइनस 11 तो देखेंगे सभी माइनस 11 कर रहा है ठीक है इसको भी माइनस 11 कर रहा है तो उसी तरह से हम इसको करेंगे चलिए तो देखेंगे T, B, X, Y ठीक है देखेंगे अगर T को हम माइनस 11 करेंगे तो क्या आएगा माइनस 11 करने पर क्या आएगा I B को माइनस 11 करेंगे क्या आएगा K X को माइनस 11 करेंगे, तो कितना आएगा M और Y को माइनस 11 करेंगे तो क्या आएगा N मेरा right answer क्या हो गया I K M N I K M N is right answer C बन जाएंगे question चली आगे बढ़ते हैं next तिसरा नमबर दीए गेबिकलपू में से समंधित अच्छर संख्या को चुनिए देख रहे हैंगे 4 का समंध 20 से है तो उसी तरह से 8 का समंध क्या होगा तो जल्दी से आप लोग भी बनाएगा तो देख रहे हैं चार का समंध 20 से है इसको लिख सकते हैं 4 इंटू 4 पलस 1 आएगा कितना 20 मतलब 4 हो गया गुना 5 तो आया न 20 ठीक है चली हम एक step यह लिख देते हैं चली ठीक तो उसी तरह से 8 का तो हम 8 को लिख सकते हैं 8 इंटू 8 पलस 1 ठीक है तो हो गया 8 इंटू 9 8 इंटू 9 कितना हो जाएगा 72 इराइट अंसर सी चेप next देखेंगे दिए गया बिकल्पों में से सब्द अच्छर संख्या को चूनिए कली साखा पत्ति पौधा जलीच बताएगा कली साखा पत्ति पौधा के अंग ये सभी जो है पौधा के अंग है ती राइट अंसर कौँ सा हो जाएगा दी ठीक है चली next अच्छरों का कौन सा समू खाली अस्थान पर क्रम बार रखने से दी गई अच्छर सिंख्ला को पूरा करेगा तो चली इस बताएगा आप लोग भी बनाएगा चली देखेगा लिखा है M तो सबसे पहले तो हम लोग काउंटिंग कर लेंगे कितना है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, 11, 12, 13, 14, 15, 16 तो चार का डिवाइड कर लेते हैं एक, दो, तीन, चार ठीक है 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 आप देख रहे होंगे यहां पर क्या है M N यहां पर भी M N होगा ठीक यहां पर देख रहे हैं कि M N यहां पर लिख रहा है क्या O है मतलब यहां भी होगा उस स्रीज में O होगा यहां पर क्या है यहां देख रहे हैं M है M होगा यहां पर mn o पुरा फूल कर रहा फिर यहां पर क्या mn है घट क्या रहा ओ गया एन ओए कांसा मैच कर रहा है कि एन ओ एम ओ ज्टाइट अनसर को सब जाएगा जल्दें पते कॉमेंट किजेगा इसाइट अनसर दी ए ठिक हा बन जाएगा नेक्स्ट छटा नमन निमली खीद में से स्रेनी को कौन सा अंग पूर्ण करेगा देख रहे होंगे 14, 27, 121, 101, 109, तो आगे क्या होगा वाट, वाट के जगाए पर क्या होगा जल्दी से बताएगा तो चलिए दिख रहा है 14, 27, 92, 101, 119, तो यहाँ पर क्या आएगा जल्दी से बताएगा तो देख रहे हैं इसका इसका डिफेरेंट कितने का है 13 ठीक है 27 और 22 का डिफेरेंट कितने का है 25 इसका इसका डिफेरेंट कितने का है 49 का और इसका इसका डिफेरेंट कितने का है सव और इसका 97 लेकिन इला किसे रहा है जो देखेंगे तो इसका और इसका डिफरेंट पहले हम देखेंगे कितने का है 12 ठीक इसका इसका डिफरेंट कितने का है 24 और इसका इसका डिफरेंट कितने का है और 40 तो देख रहे हों कि 12 का सब गुना कर रहा है 12 का गुना हो रहा 12 दोनी 24, 12 दोनी 24, 136 का जगा, 12 चाहो леж 48 मतलब कि 12 दोनी 24 हुआ, 24 दोनी 48 हुआ, तो आगे भी उसी तरह से हम करेंगे तो फिर अर्थाली दूनी 96 ठीक और 96 जो है इसमें जूटेगा 97 में 96 जोड़ेंगे तो क्या आएगा बते यह 97 में 96 जोडने पर क्या आएगा 193 अगर हम 199 में जोड़ते हैं तो कितना आएगा 391 राइट अंसर में राकूंस हो गया ठीक है बन गया है ना असान बस आपको समझने की चीज़ है कोस्चन बहुत टफ है दिया है लेकिन अगर एक बार आप समझ जाएंगे तो में चैनल पर बहुत चीज़ बताया जायता है जिससे आपका रिजल्ट हो 100 परसेंट होगा इसलिए आप में चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमेशा आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे वीडियो जादा जादा सेर कीजिए लाइक कीजिए और हमेशा आप सीखने के कोशिश कीजिए आप बहुत इंपॉर्टर्न और रिपॉर्टर्न कोश्चन आपको सीखाए जाएंगे गया नेक्स्ट सत्वानमर नमर कोश्चन देखेंगे लिख रहा है, तो N, N है, E है, C है, T है, A, A है, R है, ठिक, बन सकता है C, A, R है, P भी है, E भी है, T भी है, चलिए E भी बन सकता है P है, A है, I, I नहीं है, मतलब यह नहीं बन सकता है चलिए एक और चेक कर लेते हैं, R है, E है, P है, E भी है, E डवल, E है, N है, T भी है मतलब E भी बन सकता है, तो कौन नहीं बन सकता है, C राइट अंसर कुम सा हो जाएगा, C चलिए, Next देखेंगे, अठवा नमबर यह दी, F, R, I, N, B को किसी कोड़ भासा में H, U, M, J, K, J, T, K लिखा जाता है तो उसी कोड़ भासा में C, A, N, D, E, L को कैसे लिखा जाएगा चलिए, बहुत इजी है, चलिए, देखेंगा क्या लिख रहा है, F, R, I, E, N, D ठीक है, इसको लिख रहा है H, U, M, J, T, K, ठीक है कैसे लिख रहा है, देख रहे होंगे F और H का डिफरेंट कितरे का है? पलस 2 का R, U का डिफरेंट कितरे का है? पलस 3 का का, I और M का different कितने का है, पलस 4 का, तो देख रहें, continue जा रहा है सभी, पलस 5 का, ठीक है, ये भी, पलस 6 का, और D और K का different कितने का है, पलस 7 का, तो सेम उसी तरह से हम इसका कर देंगे, सब एक 1 आगे कर देंगे, चले, तो देखते हैं, लिख रहा है, C, A, N, D, L, E, ठीक है, इसको हम लिखेंगे, अगर C को पलस 2 करेंगे, पलस 2 करेंगे, कितना आएगा, E, A में पलस 2 करेंगे, तो क्या आएगा, D, N में पलस 2 करेंगे, इसमें पलस 3 करेंगे, इसमें पलस 4 करेंगे, N में पलस 4 करेंगे, तो क्या आएगा, इसमें पलस 5 करेंगे, तो कितना आएगा, L में पलस 6 करेंगे, तो क्या आएगा, R, E में पलस 7 करेंगे, तो कितना आएगा, L, मेरा अंसर क्या आएगा, E, D, R, I, R, L, देख रहेंगे, E, D, R, I, R, L, इसमें राइट अंसर, A, ठीक है, चलिए, नेक्स्ट, देखेंगे, यदि, A, माइनस को परदसित करता है, C, गुना को परदसित करता है, D, भाग को परदसित करता है, E, पलस को परदसित करता है, तो इतना कम क्या होगा, चलिए फटा फट बनाएंगे बिना देर की वे चलिए जल्दिस बनाईएगा आप लोग भी कमेंट सेखेंगे कमेंट कीजिएगा तो लिख रहा है 14 C का क्या मान है गुना 3 उसके बाद A, A का मान 1 माइनस है 12 E, E का मान पलस है 4 D, D का मान भाग गये है 2 चलिए कितना हो गया जल्दिस बतेएगा 2 दुनी 4 14 24 42 42 12 12 2 कितना आजाएगा 32 इस राइट अंस है D ठीक है चलिए Next चलिए जल्दिस बनाएगे कमेंट किजेगा 10 नमबर यदी 889 को बरावर 8 625 को एक उसी तरह से 586 को 9 तो 785 को क्या कहेंगे क्या लिखा जाएगा जल्दिस आप लोग कमेंट सेक्शन कमेंट किजेगा एक कोस्टन आपके लिए जा रहा हो इसका कमेंट सेक्शन कमेंट किजेगा इसका राइट अंसर क्या आएगा मेरे चैनल पर अगर पहली बारा है तो और फिर क्लासिस को सस्क्राइब कर लिजेगा लाइक कीजेगा वीडियो पूरा बाच करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद फिर मिलते हैं नए क्लास में नए जोस के साथ वीडियो जाद जाद सेर कीजेगा हशते रहिए मुस्कराते रहिए थैंक्ट्यू